अभी भी बहुत से ऐसे लोग हैं जिन लोगों का पैन कार्ड बना हुआ नहीं है, तो अगर आपका भी पैन कार्ड अभी तक नहीं बना है तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक new PAN card online apply करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। ये जो आप पैन कार्ड अप्लाई करेंगे इसमें आपका फोटो और सिग्नेचर भी प्रिंट होके आएंगे और अप्लाई करने के मात्र 24 घंटे के अंदर ही आप लोग ई पैन कार्ड यानी कि अपने पैन कार्ड का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद में जैसे ही आपका पैन कार्ड बनके तैयार हो जाएगा, बाई पोस्ट मात्र 7 से 15 दिनों के अंदर ही आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा। और ये पैन कार्ड बनाने के लिए आपको कहीं पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऑनलाइन ही घर बैठे सारा कुछ प्रोसेस रहेगा और कहीं पर आप लोगों को फिजिकली डॉक्यूमेंट्स को भी सेंड करना नहीं पड़ेगा। तो किस तरह से आप लोगों को एक न्यू पैन कार्ड अप्लाई करना है, इसके लिए आप लोगों को आ जाना है अपने मोबाइल या लैपटॉप के किसी भी ब्राउजर में और यहाँ पर आपको टाइप करना है एन एस डी एल। इतना टाइप करने के बाद में सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करेंगे तो पहले नंबर पर ही आपको वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन। आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। अब इस एप्लीकेशन फॉर्म में आपको सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करना है। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर आपको एप्लीकेशन टाइप सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको new PAN Indian citizen form 49A select करना है। इसके बाद में कैटेगरी में आपको इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है। अब आप लोगों को यहाँ पर एप्लीकेंट की इन्फॉर्मेशन को फिल करना है, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ से टाइटल सेलेक्ट करेंगे। अगर कोई भी लड़का है तो श्री सेलेक्ट करेंगे, अगर कोई भी लड़की है तो कुमारी, अगर कोई भी महिला है तो श्रीमती सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आपको लास्ट नेम एंटर करना है, यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम एंटर करना है और इसके बाद में मिडिल नेम एंटर करना है। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनका लास्ट नेम और मिडिल नेम नहीं होता है, सिर्फ फर्स्ट नेम ही होता है, तो उन लोगों को अपने फर्स्ट नेम को लास्ट नेम वाले सेक्शन में एंटर कर देना है और ये दोनों बॉक्स ही खाली छोड़ देना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ को इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप लोगों को ईमेल आईडी को एंटर करना है और इसके बाद में यहाँ पर मोबाइल नंबर को एंटर करना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, इस वाले बॉक्स पर आपको टिक लगाना है। I am not a robot वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद में आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर एक टोकन नंबर मिल जाएगा और आप चाहें तो इस टोकन नंबर को कॉपी करके भी रख सकते हैं और ये टोकन नंबर आपकी ईमेल आईडी पर भी सेंड कर दिया गया है। अब आपको कुछ नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको continue with PAN application form वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको पैन कार्ड अप्लाई करने के तीन ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें कि सबसे पहला ऑप्शन है submit digitally through e K Y C and e sign, दूसरा ऑप्शन है submit scanned image through e sign और तीसरा ऑप्शन है फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट्स फिजिकली। तो अगर आप लोग इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे तो आप लोगों को फिजिकली अपने डॉक्यूमेंट्स को फॉरवर्ड करना पड़ेगा पैन कार्ड ऑफिस में। इसी के साथ में यहाँ पर अगर आप लोग पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो भी फोटो है सेम फोटो आपके पैन कार्ड पर आ जाएगा। इसके बाद में जो सेकेंड नंबर वाला ऑप्शन है, अगर आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो आप अपनी मर्जी का फोटो और अपनी मर्जी के सिग्नेचर अपने पैन कार्ड पर लगवा सकते हैं। तो हम यहाँ पर सेकेंड नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे।
इसके बाद में यहाँ पर कुछ नीचे के साइड में आएंगे, आपसे पूछा जा रहा है कि आपको फिजिकल पैन कार्ड चाहिए, तो हमें यहाँ पर चाहिए, इसलिए हमने यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पर आप लोगों को अपने आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट को एंटर कर देना है और आपके आधार कार्ड में जो भी नाम है सेम टू सेम नाम आपको यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को फुल नेम ऑफ एप्लीकेंट यानी कि आपने जो भी रजिस्ट्रेशन करते समय नाम एंटर किया था वही नाम यहाँ पर आ जाएगा और आपके पैन कार्ड पर जो भी नाम प्रिंट होके आएगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप चाहें तो अभी इसे एडिट भी कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ आपकी यहाँ पर आ जाएगी और इसके बाद यहाँ से आपको अपने जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। रजिस्ट्रेशन नंबर में आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। इसके बाद में आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है और यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है क्या आपको किसी और नाम से भी जाना जाता है, तो अगर आपका कोई और नाम भी है तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट रहने देना है। इसके बाद में यहाँ पर अगर कोई भी सिंगल पेरेंट है तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट रहने देना है। यहाँ पर आप लोगों को अपने माता एंड पिता की इन्फॉर्मेशन को फिल करना है, तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने पिताजी के लास्ट नेम को एंटर करना है। यहाँ पर आप लोगों को पिताजी के फर्स्ट नेम को एंटर करना है और यहाँ पर मिडिल नेम को एंटर करना है। यहाँ पर आपको माताजी के लास्ट नेम को फिल करना है, इसके बाद में फर्स्ट नेम को फिल करना है और इसके बाद में मिडिल नेम को फिल करना है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि आप अपने पैन कार्ड पर अपने माताजी का नाम प्रिंट करवाना चाहते हैं या फिर पिताजी का नाम, तो हमने यहाँ पर फादर्स नेम सेलेक्ट कर लिया। आप चाहें तो माताजी का नाम भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर सोर्स ऑफ इनकम बताना है कि आप जो काम करते हैं तो किस टाइप का आपका काम है, कहाँ से आपकी सैलरी आती है। तो आप चाहें तो यहाँ पर सैलरी वाला ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो अगर बिजनेस वगैरह से इनकम आती है तो आपको इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इसी के साथ में अदर किसी सोर्स से आती है तो इसे भी सिलेक्ट करेंगे और अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तो आप यहाँ पर नो इनकम भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने एड्रेस को फिल करना है, जिसमें कि दो एड्रेस मिलेंगे। पहला एड्रेस है रेसिडेंस एड्रेस, यानी कि जहां पर भी आप रहते हैं, और दूसरा है ऑफिस एड्रेस। तो अगर आपका कोई भी ऑफिस वगैरह है, आप लोग वहीं पर अपने पैन कार्ड को मंगवाना चाहते हैं तो आप ऑफिस एड्रेस सेलेक्ट करेंगे। लेकिन अगर आप अपने घर के पते पर पैन कार्ड मंगवाना चाहते हैं तो आपको रेसिडेंस एड्रेस फिल करना है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने कंप्लीट रेसिडेंस एड्रेस को फिल करना है, जैसे कि यहाँ पर flat number, room number, door. इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने विलेज का नाम फिल करना है। यहाँ पर आपको रोड स्ट्रीट का नाम फिल करना है या फिर पोस्ट ऑफिस का नाम फिल करना है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने एरिया, लोकेलिटी, सब डिस्ट्रिक्ट का नाम फिल करेंगे, टाउन सिटी डिस्ट्रिक्ट का नाम फिल करेंगे। इंडिया आपका पहले से ही रहेगा। इसके बाद में यहाँ से आपको अपनी स्टेट का नाम सेलेक्ट कर लेना है। आपके एरिया का जो भी पिन कोड है वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है और जिप कोड आपको ऐसे ही रहने देना है। इसके बाद में अगर आपने ऑफिस एड्रेस सेलेक्ट नहीं किया तो आपको इसे ऐसे ही छोड़ देना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपको अपने telephone number and email ID की डिटेल को फिल करना है।
तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर कंट्री कोड को सिलेक्ट करना है, जैसे कि इंडिया का 91 है तो टाइप करेंगे, इसके बाद में इंडिया लिख के आ जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपका Mobile नंबर आ जाएगा, ईमेल आईडी आ जाएगी। यहाँ पर पूछा जा रहा है रिप्रेजेंटेटिव एसेस के बारे में, तो अगर कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसकी उम्र 18 साल से कम है तो उसको यहाँ पर यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और वहाँ पर आप लोगों को रिप्रेजेंटेटिव की इन्फॉर्मेशन को फिल करना है, यानी कि उसको अपने माता या फिर पिता की इन्फॉर्मेशन को फिल करना है। लेकिन 18 साल से ऊपर का कोई भी व्यक्ति है तो उसको नो वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट करना है और इसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को अपने एरिया के एरिया कोड को फिल करना है, एओ कोड, रेंज कोड और एओ नंबर फिल करना है। अब ये सभी कुछ चीज़ें आपको नहीं पता होंगी तो इसका मैं सिंपल सा प्रोसेस बता देता हूँ। सबसे पहले आपको इंडियन सिटीजन यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपनी स्टेट का नाम सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको अपनी सिटी का नाम सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको अपने एरिया के नेम को फिल करना है और इसके बाद में आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में आपके एरिया का जो भी एओ कोड वगैरह है वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। आपको सिंपली से इसे सिलेक्ट करना है तो ऑटोमेटिक ही आपके एरिया का जो भी एओ कोड होगा, जो भी एरिया कोड होगा, वो सभी कुछ फिल हो जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स वगैरह को अपलोड करना है और साथ ही फोटो एंड सिग्नेचर को अपलोड करना है। तो बेसिकली यहाँ पर पैन कार्ड अप्लाई करने के लिए तीन प्रूफ मांगे जाते हैं। पहला प्रूफ होता है आइडेंटिटी प्रूफ, दूसरा एड्रेस प्रूफ और तीसरा डेट ऑफ बर्थ प्रूफ। तो हम आइडेंटिटी प्रूफ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। इतने डॉक्यूमेंट्स में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। तो हम यहाँ पर आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर एड्रेस प्रूफ के लिए भी आधार कार्ड को ही सिलेक्ट कर लेंगे क्योंकि अभी आधार कार्ड का ऑप्शन आ रहा है। इसके बाद में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए भी हम आधार कार्ड को ही सिलेक्ट करेंगे। तीनों में ही हमने आधार कार्ड ही सिलेक्ट कर लिया। और इसके बाद में यहाँ पर डिक्लेरेशन में नाम देखने को मिल जाएगा। सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, हिमसेल्फ हर सेल्फ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको अपने प्लेस का नाम एंटर करना है, जिस भी दिन पैन कार्ड अप्लाई कर रहे हैं वो डेट यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पर अपने फोटो एंड सिग्नेचर को अपलोड करना है। फोटो अपलोड करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में जहां कहीं पर भी आपका फोटो रखा है उसे सेलेक्ट करेंगे। ओपन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद में अपलोड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी फोटो है वह सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। इसी तरह से आपको सिग्नेचर अपलोड करने हैं। प्लस वाले आइकॉन पर क्लिक करेंगे, आपके Mobile की गैलरी ओपन हो जाएगी। इसके बाद में सेलेक्ट करेंगे, ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद अपलोड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो सिग्नेचर भी आ चुके हैं। तो अभी आपने जो भी फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड किया है यही फोटो सिग्नेचर आपके पैन कार्ड पर प्रिंट होके आएंगे।
इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। जैसे कि हमने तीनों में ही आधार कार्ड को ही सिलेक्ट किया था, तो हम यहाँ पर सिर्फ अपने आधार कार्ड को ही अपलोड करेंगे। अगर आपने किसी और भी डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट किया है तो आप लोगों को और भी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। तो यहाँ पर आधार कार्ड जो भी आप अपलोड करेंगे उसका फॉर्मेट पीडीएफ में होना चाहिए और साइज मैक्सिमम 300 केबी होना चाहिए। इसी के साथ में जो भी आप फोटो अपलोड करेंगे इसका साइज मैक्सिमम 50 केबी होना चाहिए और सिग्नेचर का भी साइज मैक्सिमम 50 केबी होना चाहिए। आधार कार्ड को अपलोड करने के लिए प्लस वाले आइकॉन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में जहां कहीं पर भी आपने आधार कार्ड का पीडीएफ बना के रखा है उसे आपको सेलेक्ट करना है और इसके बाद ओपन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में अपलोड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। तो हमारा यहाँ पर आधार कार्ड भी सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। लेकिन आधार कार्ड अपलोड करते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है। बहुत से लोग आधार कार्ड की वेबसाइट से आधार कार्ड के पीडीएफ को डाउनलोड कर लेते हैं और डायरेक्ट ही यहाँ पर अपलोड कर देते हैं, लेकिन उस आधार कार्ड में पासवर्ड लगा हुआ रहता है। तो आप लोगों को ऐसा आधार कार्ड नहीं अपलोड करना है जिसमें पासवर्ड लगा हुआ हो। इसके बाद में आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर लिख के आ जाएगा your application is submitted, please confirm details. अब आप लोगों को यहाँ पर पूरा प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा और आपको अपनी डिटेल को कंफर्म करना है, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पर अपने आधार कार्ड के स्टार्टिंग के 8 डिजिट को एंटर कर देना है। यहाँ पर आपका जो भी नाम आधार कार्ड में है वह सेम टू सेम आ जाएगा। ई I D number में आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। आपने अपने फॉर्म में जो कुछ भी इंफॉर्मेशन को फिल किया था सारी कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी और अच्छे से आप लोगों को एक बार चेक कर लेना है। अगर सब कुछ सही है तो आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, लेकिन अगर कुछ भी गलत है आप उसे एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर अभी एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप लोग एडिट कर सकते हैं, बाद में आप लोग एडिट नहीं कर सकते। इसके बाद में आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पर। यहाँ पर आप लोगों को सेलेक्ट करना है कि आप किसके माध्यम से पेमेंट करेंगे। दो ऑप्शन मिलेंगे, तो इनमें से आपको किसी भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपको फीस बताई जाएगी कि आपको एक सौ सात रुपये की ऑनलाइन ही फीस का पेमेंट करना है। और भी कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करके प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद में यहाँ पर अमाउंट और ट्रांजैक्शन आईडी आ जाएगी। पे कंफर्म वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे और इसके बाद आपके सामने पेमेंट करने के काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जिसमें कि आप नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं, credit card, debit card, QR code, wallet और यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर क्यूआर कोड के माध्यम से पेमेंट करेंगे। क्यूआर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट your QR वाले ऑप्शन पर क्लिक करके भीम यूपीआई सिलेक्ट करेंगे और मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे डिस्प्ले पर एक क्यूआर कोड आ जाएगा। इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप लोगों को एक सौ सात रुपये की ऑनलाइन ही पेमेंट को कंप्लीट कर देना है।
और पेमेंट कंप्लीट करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेमेंट रिसिप्ट आ जाएगी। नीचे की साइड में आना है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट आ जाएंगे, यहाँ पर आपको टिक लगाना है और ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको ओटीपी जनरेशन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। आपके आधार से जो भी Mobile नंबर लिंक है उस Mobile नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है और ओटीपी फिल करके सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको कंटिन्यू विद ई साइन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने आधार नंबर को एंटर करना है। पहले आपको टिक बॉक्स लगाना है, इसके बाद आधार नंबर को यहाँ पर एंटर करना है और सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब दोबारा से आपके आधार कार्ड में जो भी Mobile नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा। वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद में आपके पैन कार्ड का जो प्रोसेस है वह कंप्लीट हो चुका है और आपके सामने कुछ इस तरह से एक्नॉलेजमेंट स्लिप जनरेट होके आ जाएगी। नीचे की साइड में आप लोगों को डाउनलोड पीडीएफ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे। और इसका जो पीडीएफ है इसमें एक पासवर्ड पड़ा हुआ रहेगा। पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ ही रहने वाली है, यानी कि आप लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ को बिना किसी स्पेस के टाइप करना है। जैसे ही टाइप करेंगे इसके बाद सबमिट करेंगे तो आपका ये जो पीडीएफ है वह कुछ इस तरह से ओपन होके आ जाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपका जो पैन कार्ड अप्लाई करने का प्रोसेस है वह कंप्लीट हो चुका है। अब आप लोगों को क्या करना है, अपने स्टेटस को चेक करना है। चलिए अब मैं आप लोगों को इसका स्टेटस चेक करके दिखा देता हूँ। स्टेटस चेक करने के लिए आपको दोबारा से इसी पोर्टल पर आ जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा no status of PAN application, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद में यहाँ पर आपको सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, पैन न्यू चेंज रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और आपको जो भी एक्नॉलेजमेंट नंबर मिला है उस नंबर को यहाँ पर फिल करेंगे। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करके सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहीं पर आपके पैन कार्ड का जो भी स्टेटस है वो आपको देखने को मिल जाएगा। और पैन कार्ड अप्लाई करने के मात्र सात से पंद्रह दिनों के अंदर ही आपने जो भी एड्रेस फिल किया है उसी एड्रेस पर आपका PAN card by post send कर दिया जाएगा। सो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही एक न्यू पैन कार्ड के लिए ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं।